प्यारे बच्चों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। इस क्लास में हम लोग देखेंगे अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 के लिए संस्कृत का मॉडल पेपर है ये कक्षा 8 का। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर देंगे और साथ ही जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप हों या फेसबुक ग्रुप हो, सभी पे ये जो है वीडियो आप शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोगों को ये मॉडल पेपर मिल सके और अच्छे से अच्छे अंक जो है प्राप्त कर सकें। सभी लोग अपने अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है, थोड़ा सा निर्देश समझ लेते हैं किस प्रकार से आपको निर्देश दिए जाएंगे। निर्देश दिया गया है कि सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है और सभी प्रश्नों के अंक उसके सम्मुख निर्दिष्ट दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है कि निम्नलिखित संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का हिंदी में अर्थ लिखिए। तो कोई भी आपका एक करना है, दो खंड दिए गए हैं। अस्माकं प्रदेशस्य सीतापुर जनपदे नैमिषारण्य प्राचीन तीर्थस्थलम् अस्ति। तत्र एकस्मिन् आश्रमे ऋषयः मुनयः गुरवः कवयः छात्राश्च निवसन्ति स्म। आश्रमस्य विशाले परिसरे अश्वत्था what what निम्बकाशोकवृक्षाणां गहना छाया भवति स्म। तत्र फलशालिनः अम्र अम्र आमलकं पनसः पेरुवृक्षाः अपि विपुलः आसनः। तो इस प्रकार से आपका जो गद्यांश दिया गया है इसका आपको हिंदी में अर्थ लिखना है। और अगला जो खा वाला खंड दिया गया है, ग्राम्य जीवनम सुव्यवस्थितं भवति, ग्रामे प्रायेण सर्वे स्वस्था भवति। तो यह आपका जो है पैराग्राफ दिया गया है। तो जो आपको इसमें से आता है उसका आपको अर्थ लिख देना है और इसके लिए आपको कितने नंबर मिलेंगे भाई, सात नंबर मिलेंगे। अगला प्रश्न आपका दिया गया है दो नंबर, निम्नलिखित श्लोक में से किसी एक का हिंदी में अर्थ लिखिए। का और खा दो श्लोक दिए गए हैं, कोई एक इसमें से करना है और इसके लिए आपको सात नंबर मिलेंगे। तो चाहे का कर दीजिए चाहे खा कर दीजिए। का दिया गया है अयम निजः परो वेति गणना लघु चेतसाम उदार चरितानाम तु वसुधाउ वसुधैव कुटुंबकम। यानी अयम निज यह मेरा है, परो वेति यह तेरा है, गणना कौन करते हैं, लघु चेतसाम अर्थात जो छोटे दिल वाले, जो छोटे हृदय वाले लोग होते हैं वो ऐसी गणना करते हैं। उदार चरित्र ने सज्जन व्यक्ति जो होता है उसके लिए तो वसुधैव कुटुंबकम मतलब पूरा विश्व एक परिवार है, पूरा संसार एक परिवार है। इस प्रकार से इसका अर्थ आप लिख सकते हो। खा नंबर दिया है काकः कृष्णः पिकः कृष्ण पिकः कृष्ण को भेदः पिकः काकयो वसंतमये प्राप्त काकः काकः पिकः काकः पिकः पिकः, है ना। लिखा है कि काका मीन्स कौवा, कृष्ण मीन्स काला, ठीक, और पिकः कृष्णा यानी काका में कौवा भी काला होता है और कोयल भी काली होती है। को भेदा पिकः काकयो, कौन इसमें भेद करता है। लेकिन वसंत ऋतु में जो है क्या होता है, बोला जब वसंत ऋतु आता है तो कौवा अलग हो जाता है और कोयल भी अलग हो जाती है, अर्थात उसका जो उसमें अंतर होता है वो आपको जानकारी उसकी हो जाती है। अर्थात समय आने पर सभी लोग अपना अपना लक्षण जरूर बताते हैं। तो ये आपको इस प्रकार से लिख देना है, बढ़ा चढ़ा के जो ऐसे लिख पाओ। तीसरा नंबर प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से किन्हीं तीन प्रश्नों के संस्कृत में उत्तर लिखिए। का नंबर प्रश्न दिया गया, आश्रम से समीपे का नदी प्रवाहति, आश्रम के समीप कौन सी नदी बहती थी। सतीशस्य जननी केन पीड़िता आसीत, सतीश की जो माता थी किससे पीड़ित थी। खा नंबर प्रश्न दिया गया है। और गा है दीपावली कस्य पर्व आसीत, ठीक, और <clears throat> कृषकाः क्षेत्राणि केन कर्षन्ति। तो ये आपका चार प्रश्न दिए गए हैं और तीन प्रश्नों के उत्तर आपको देना है और दो दो नंबर में आपके दिए गए हैं। चार नंबर प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित पाठों में से किसी एक का सारांश हिंदी में लिखिए। नौ नंबर इसके लिए आपको मिलेंगे। लिखा है वर्धमान महावीरः किम तर्तु जानाति भवान और ग्राम्य जीवनम। इनमें से कोई एक जो है आपको लेसन का हिंदी में अर्थ लिखना है, सारांश लिखना है, अपने शब्दों में लिख देना है। नौ नंबर इसके लिए मिलेंगे। और पाँच नंबर क्वेश्चन दिया गया, अपनी पाठ्यपुस्तक संस्कृत पीयूषम से याद किया हुआ एक श्लोक लिखिए। तो हर आपको जो है सेट में आपको मिल जाएगा श्लोक याद किया हुआ लिखिए। तो आपको दो श्लोक कम से कम याद होने चाहिए और कोई एक इसमें से आप लिख सकते हो। छः नंबर प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद कीजिए। चार नंबर में है और चारों का आपको जो है संधि विच्छेद करना है। मतानुसारेण इत्यासीत, उपदेशानुसारेण और त्रिरत्नोपासनाय, तो ये आपका दिया गया है। सात नंबर प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से किन्हीं तीन वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। ये छः नंबर में आपका प्रश्न दिया गया है। तीन का केवल जो है अनुवाद करना। दीपावली प्रकाश का पर्व है। सिख जन गुरु ग्रंथ साहिब को नमस्कार करते हैं। महावीर की माता का नाम त्रिशला था, वह पढ़ने के लिए आता है। तो चार दिए गए हैं, तीन का आपको संस्कृत में अनुवाद करना है। इसके लिए आपको छः नंबर मिलेंगे। आठ नंबर प्रश्न दिया गया है कि आत्मन शब्द के तृतीया विभक्ति के सभी वचनों में शब्द रूप लिखिए। आत्मन शब्द के लिखना है। और नौ नंबर में है दृश्य धातु लट लकार के उत्तम पुरुष के सभी वचनों में धातु रूप लिखिए। ये तीन नंबर में दिया गया है। तो इस प्रकार से आप ये जो है क्वेश्चन पेपर हल कर पाएंगे। और ये क्वेश्चन पेपर बस इतना ही था। और अगले प्रश्न पत्र को हम किसी दूसरे वीडियो में बताएंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद। अरे यार, जो तो।